कहानी की शुरुवात में हमें पता चलता है कि भविश्य में जेलों में बंद कैदियों पर होने वाला खर्चा बचाने के लिए सरकारे कैदियों को सुनसान आईलेंड्स पर मरने के लिए छोड़ने लगेंगी ऐसे ही एक आईलेंड पर लगभग 500 कैदियों को इतने कम खाने के साथ छोड़ दिया गया कि वो जिन्दा रहने के लिए एक दूसरे का शिकार करने के लिए मजबूर हो गये फिल्म की शुरवात होती है एक सर्थ पहाड़ी इलाके से जहां जिलिन नाम का एक आदमी रुकने का ठिकाना ढून रहा था थोड़ा चलने के बाद उसका पैर मुड़ गया और वो एक जमी हुई नदी में गिर कर फिसलने लगा जैसे तैसे वो बाहर निकला और आगे बढ़ना जारी रखा थोड़ी देर बाद जब उसे बहुत ठकावट मैसूस हुई तो वो एक पत्थर पर बैठ कर अपने अतीत के खयालों में खो गया जिलिन छे लोगों के खून के जुर्म में उम्र कैद की सजा काट रहा था एक दिन उसे जेल के गवर्नर ने बुला कर पूछा कि उसका सपना क्या है उसके साथ के सभी कैदियों से भी यही सवाल पूछा जा रहा था कोई समुद्र देखना चाहता था तो किसी को बस अपने परिवार से मिलना था उबेजियान नाम के कैदी ने तो यही कह दिया कि मैं तो जेल का गवर्नर बनना चाता हूँ बना दो गवर्नर ने उन्हें बताया कि एक प्रोजेक्ट के तहत उन्हें दूर की एक जेल में भेजा जाएगा कुछ देर बाद कवर्नर ने सभी कैदियों को एक शिप में चड़ने के ओर्डर्स दिये जहाज में भी जेल की तरह सबको अलग-अलग सेल्स में बंद कर दिया गया लेकिन उबेजियान बिना बात ही सबका लीडर बनने की कोशिश कर रहा था और अपना दबदबा बनाने के लिए उसने एक आदमी को मार भी दिया जहाज के निकलने पर सभी कैदी बहुत घबराई हुए थे कि शायद उन सबको समंदर के बीच में ही मार दिया जाएगा घबराहट और स्ट्रेस में कई कैदी आपस में एक दूसरे से लड़ने लगे ये सब देखकर जिलिन को सीपा की एक बात याद आई सीपा को एक धिमागी बीमारी थी और वो दिवार पर अजीब और गरीब चीजे बना कर कुछ ना कुछ बक्ता ही रहता था लेकिन उस दिन उसने कहा था कि अब तो नर्क में भी जगा नहीं बची इसलिए उन जैसे लोगों को उससे भी बेकार जगा जाना पड़ेगा जिलिन को लगा था कि ये भी फाल्तू बक्वास है लेकिन मौजूदा हाला देखकर अब उसे ये हकीकत लग रही थी कुछ देर बाद सब शांत हो गए लेकिन सफर के बीच ही एक गैंग अपने सेल से निकल कर अपने एक साथी को ढूनने लगी उबेजियान ने उससे समझोते का नाटक करके मौका मिलते ही उसे मार डाला इसके बाद कैदियों के दोनों गुट आपस में भिड़ गए जल्द ही गार्ड्स ने आकर कुछ फायर किये और लडाई रोक थी उन्होंने कैदियों के पास स्लीपिंग गैस के गोले भी भैंक दिये ताकि आगे के रास्ते में आराम से सोते रहे अखिरकार वो सब एक सुनसान आइलेंड पर पहुँचे जहां सभी कैदियों को एक नंबर देकर हतकड़ी बांधी हुई थी वहां मिस्टर रोलाफसन और मार्टा आये जो टेरानोवा प्रोजेक्ट के हेड थे क्योंकि दुनिया के जादातर देशों ने अब फांसी की सजा को बंद कर दिया था तो अब कैदियों को रखने के लिए जगा कम पड़ रही थी इसलिए रश्या की सरकार ने टेरानोवा प्रोजेक्ट की शुरुवात की है अबसे वो जेल में नहीं होंगे लेकिन उनके गुलाम बन कर रहेंगे उनकी जरूरत के लिए तीन वहीने का राशन वहां मौझूद था सैटलाइट्स की मदद से उन पर हर पल नजर रखी जा रही थी अगर उनकी कोई मांग हो तो वो समुद्र में बने कम्यूनिकेशन सिस्टम का लाल बटन दबा सकते हैं अगर हरीवत्ती आई तो मतलब उनकी डिमांड मान ली गई है वरना भूल जाओ ओबेज यहां नजर रखे जाने के विरोध में पत्थर भैकने लगा लेकिन गार्ड्स ने बन्दू के दिखा कर सब को शांत कर दिया मार्ता ने उन्हें बताया कि उसी कम्यूनिकेशन सिस्टम के जरीए वो प्रोजेक्ट छोड़कर जा भी सकते हैं उन्हें बस अपना नाम और जाने की वज़ा बतानी होगी फिर उन्हें वापस जेल में शिफ्ट कर दिया चाएगा जाने से पहले गार्ड्स ने सभी चाबियां मिला कर फैंक दी जो सब के नंबर के हिसाब से हतकडी खोलेंगी सभी कैदी चाबिले ने ऐसे लपके जैसे गोल गपपे देखकर लड़किया जिलिन और सीपा साइड में खड़े होकर गिरी हुई चाबियां इखटा करने लगे तब ही एक गैंग ने गार्ड्स के बचे हुए हतियार उठा कर बाकियों पर हमला बोल दिया हतियारों के दम पर एली की गैंग ने एक बार तो दूसरे गुट को दबा लिया लेकिन जल्द ही बाकी कैदियों ने जवाबी हमला कर दिया इस लड़ाई में कई लोग जान से हाथ धो बैठे लड़ाई के दौरान दूसरी गैंग के कैदियों ने एली को भी मार दिया समुद्र में लहरों का बहाव इतना जादा था कि कुछ कैदी जो कम्यूनिकेशन सिस्टम के पास जा रहे थे डूब कर मर गए बाकी बचे कैदी स्टोर में जाकर सामान बाटने लगे जिलिन ने चल्दी से एक जैकेट उठाई और जरूरत का सामान पैक करके वहाँ से जाने लगा सीपा ने हिसाब लगाया कि ये खाना तीन महीने तक तो बिलकुल नहीं चलेगा इसके बाद जिलिन उस जगा को छोड़कर अपने रास्ते निगल पड़ा और हम उस जगा पहुँच गए जहां से कहानी की शुरवात हुई थी वो एक ठिकाना ढूंड कर आराम करने बैठा और अपने परिवार की तस्वीर देखते हुए उन्हें याद करने लगा बेचारा जिलिन आखों में आसू लिये वहीं सो गया थोड़ी देर बाद उसे कुछ आवाद सुनाई थी उसने देखा कि कैदियों के खाने में तो चूहे वरे हुए थे तभी बारिश होने लगी तो उसने एक छोटी सी चटान के नीचे अपना अड़ा जमा लिया उसने आग जला कर थोड़ा पानी गरम किया और बारिश के रुपने का इंतजार करने लगा बारिश बंध होने के बाद उसने एक पक्षी का शिकार किया और उसे पका कर खाने लगा तभी सीपा भी वहाँ आ पहुँचा उसने जलिन का चाकु चुराने की कोशिश की लेकिन उसने ये पहले ही देख लिया था सीपा ने खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए उसे थोड़ा नमक दिया तो जलिन ने भी अपने शिकार को उससे पाटना सही समझा खाना खाने के बाद सीपा एक चटान के किनारे जाकर कहने लगा कि वो कूदना तो चाहता है पर उसे डर लगता है उसने जिलिन से पूछा कि वो क्यों नहीं मर जाता, आखिर क्या रखा ऐसी जिंदगी में इस पर जिलिन ने जवाब दिया कि उसका पूरा परिवार मर चुका है और वो भी उन्हीं के साथ दफन होना चाहता है इसलिए अगर वो इस आईलेंड पर मर गया तो उसकी ये तमन्ना कभी पूरी नहीं हो पाएगी थोड़ी देर बाद उनकी नजर एक एरप्लेन के टुकडे पर पड़ी जिसे देखकर वो हैरान रह गए थोड़ा ढूनने पर उन्हें एरप्लेन का पूरा हिस्सा भी मिल गया उस प्लेन में जिलिन को एक आशा की किरन दिखी क्योंकि असल में वो एक पाइलेट हुआ करता था लेकिन उसे हिला पाना दो आदमियों के वसकी बात नहीं थी इसलिए वो वापस अपने ठिकाने पर आ गए जिलिन ने आग जलाई लेकिन न जाने उन लकडियों में ऐसा क्या था कि उसमें से जहरीला धुआ निकलने लगा उसने फटा-फट सो रहे सीपा को वहां से हटाया जिलिन की बहुत कोशिशों के बाद सीपा ने आखे खोली लेकिन अब ही वो कुछ आजीब सा बके जा रहा था आग बुजाने के बाद जिलिन को चिंता होने लगी कि ऐसे तो वो ठंड से कभी भी मर सकते हैं ठंड से बचने के लिए उन्होंने बेस पर वापस जाकर कोईला चुराने का प्लान बनाया लेकिन बेस पर तो ओबेजियान और उसकी गैंग ने कबजा कर रखा था वो बाकी सब को कैद करके रखते थे और सिर्फ एक बंद जगया में ही सैर करने दे थे वापस जाते समय सबको भाग कर जाना होता था और जो भी आखिर में रह गया उसे वो दरिंदे मार कर खा जाते जिलिन और सीपा को आखिरकार कोईला मिल गया और वो ठंड के मारे एक दूसरे से चिपट कर आग के किनारे बैठ गए जब ग्याएं किसी कैदी को पकाने के लिए ले जा रही थी तो सीपा की आख खुली वो जल्दी से एक चटान के पीछे छुप गया लेकिन जिलिन अभी भी वही सो रहा था उसे घसीट कर छुपाने के चक्कर में उबेजियान के लोगों ने उन्हें देख लिया और दोनों को पकड़ कर बेस में ले गए अगले दिन सैर के बाद सभी कैदी अंदर की तरफ भागने लगे लेकिन जिलिन वही कड़ा रहा सीपा उसकी जान बचाने के लिए खीच कर उसे अपने साथ अंदर ले गया उन जलादों ने आखरी बचे इंसान को बड़ी बेरहमी से एक खंबे से बान दिया उसने मरने से पहले पानी की मांग की तो सीपा ने तरस खाकर उसे पानी पिलाया अंदर सभी कैदी भागने का प्लैन बना रहे थे अगले दिन सैर के बाद सिर्फ दो ही लोग अंदर की तरफ भागे और बाकी सब यूँ ही खड़े रहे उनमें से एक ने तो गैंग के एक आदमी के सर पर जोरदार पत्थर मारा जिलिन ने ओवेजियान को उफर दिया कि अगर वो उन्हें सरकार से खाने की मांग करने दे तो वो उन्हें उस जहाज की लोकेशन बता सकता है जो उसे और सीपा को मिला था उबेजियान ने उसकी बात मान ली और उन्हें कम्यूनिकेशन सिस्टम तक जाने दिया उधर उबेजियान को पता चला कि जिलिन एक पाइलट हुआ करता था और उसका पूरा परिवार एक प्लेन क्रैश में मारा गया जिलिन के दिल पर इस सदमे ने गहरी चोट की और उसने गुस्से में अपना आपा खोकर फ्लाइट डिस्पैचर्स को गोली से उड़ा दिया उबेजियान को लगने लगा कि सनकी पाइलेट को जरूर कुछ वहम हुआ होगा और उस विरान टापू पर कोई एरपलेन नहीं है उसने डील तोड़कर सभी कैदियों को वापस अंदर भागने को कहा उधर समुद्र में जिलिन और उसके साथ ही कम्यूनिकेशन सिस्टम तक पहुँच गए लेकिन वो तूटा हुआ था उन्होंने वापस जाकर ओबेजियान से कहा कि रिक्वेस्ट पहुचा दी गई है और खाना कुछ ही दिनों में आ जाएगा लेकिन ओबेजियान उनकी बात नहीं माना क्योंकि हरी बत्ती तो आई ही नहीं थी टोलिया ने उसे एक बार फिर प्लेन का लालच दिया लेकिन उसे उस पर भी विश्वास नहीं था वो लोग समझ गए थे कि ओबेजियान उनकी बात नहीं सुनेगा तो मौका देखकर टोलिया ने उसकी करतन में चाकू खुसा दिया उनके पूरे ग्रुप ने मिलकर बाकी की गैंग को भी खतम कर दिया ग्रुप ने जिलिन से पूछा कि आगे का ग्या प्लान है उसने सभी कैदियों को आजाद करने का फैसला लिया उसका मानना था कि खाना सच में आने वाला है उन्हें हरी बत्ती तो इसलिए नहीं दिखी क्योंकि वो टूटी हुई थी हालां कि बाकियों को इस बात पर कुछ खास विश्वास नहीं था जिलिन का असली प्लान तो उस एरप्लेन को ठीक करके सब को वहां से निकालने का था आखिरकार उन्होंने सभी कैदियों को आजाद कर दिया और कहा कि अब वो एक दूसरे को मार के नहीं खाएंगे उन्होंने कुछ आदमियों को भेज कर प्लेन की मरमत का काम शुरू कर दिया कुछ तेर बाद सीपा चिलाने लगा कि ओपरेशन लीडर्स बखवास कर रहे थे और उनके उपर नजर रखने के लिए कोई सैटलाइट वगेरा नहीं है क्योंकि उसके बनाए इतने बड़े साइन को देखकर भी कोई मदद के लिए नहीं आया जिलिन आदमियों को एरप्लेन तक लेकर कया और उसे देखकर सब खुशी से जूमने लगे उन्होंने उसे डिसेंबल करके एक एक पुर्जा बेस तक पहुँचाया कुछ देर बाद मार्टा अपने गार्ड्स के साथ वहाँ पहुँची उन्होंने गैस के जरीए बाकी कैदियों को दूर ही रखा और सिर्फ जिलिन से बात की मार्टा ने पूछा कि उन्हें पेट्रोल क्यों चाहिए जिलिन ने बहाना लगाते हुए कहा अब पावर जनरेटर्स के लिए जबकि असलियत में उन्हें प्लेन उड़ाने के लिए फ्यूल की जरूरत थी उनकी बातचीत के दोरान जिलिन समझ गया कि इन्होंने उन पर नजर रखने के लिए कोई थर्मल सैटलाइट नहीं लगा रखी क्योंकि वो नहीं जानते थे कि टापू पर कितने कैदी जिंदा हैं उसने उन्हें बताया कि कई कैदी बीमार हैं लेकिन कोई भी प्रोजेक्ट छोड़कर वापस जेल नहीं जाना चाहता उनसे जरूरत का सामान लेकर उनके जाने के बाद जिलिन ने जल्दी से प्लेन में फ्यूल डाल कर देखा खुश किसमती से वो काम कर रहा था कुछ ही देर में माटा ने आइलेंड पर अमेरिकन कैदियों को गार्ट्स बना कर भेज दिया जिलिन ने उनके लीडर से हाथ मिलाने की कोशिश की लेकिन उसने बिना बाद जिलिन पर हमला कर दिया दोनों तरफ के कैदियों में जोरदार लड़ाई चुरू हो गई जैसे तैसे सीपा जिलिन को बचा कर दूसरी तरफ ले आया जिलिन के ग्रुप ने मिलकर अमेरिकन कैदियों के लीडर को मार गिराया चारों और भयंकर मार काट होने लगी प्रोजेक्ट के हेड्स ने इस पर नजर रखी हुई थी जब उन्हें लगा कि 40% से जादा कैदी मर चुके हैं तो उन्होंने कोड नेकेड आयलेंड लागू कर दिया उन्होंने कई गार्ड्स भेज कर बचे हुए कैदियों को मारने के लिए आयलेंड में भारी बंबारी शुरू कर थी किसी तरह चार कैदी छिपते छिपाते बच गए थे जिलिन, सीपा, अर्शनौफ और टोलिया उन्होंने मिलकर प्लेन बाहर निकाला लेकिन चड़ने से पहले ही सीपा उन्हें अलविदा कहकर चटानों से कूदने चला गया अब उसे किसी चीज से डर नहीं लगता था बागी तीन प्लेन में बैठे और जिलिन उसे उडाने में एक कामियाब भी हो गया तभी गार्ड्स ने जोरदार गोली बारी शुरू कर थी जिलिन ने बचने की काफी कोशिश की लेकिन बदकिस्मती से उसके दोनों साथी इस फाइरिंग में मारे गए सिर्फ जिलिन अकेला अपनी जान बचा कर उस आईलेंड से निकल पाया तो अगर तुम किसी आईलेंड पर भस जाओ तो ये डिस्कावरी देख के आगवाग जलानी सीख रखिये की नहीं